असलाम लेकुम, FastAPI के एक और लेक्षर में मैं आपको खुश्यामदीद कहता हूँ डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हूँ है, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट वहाँ पे मुझूद है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं इस लेक्षर के अंदर हम देखेंगे कि path parameters किस तरीके से assign किया जाते हैं और path parameters होते क्या हैं और let's jump into it, मैं यहाँ पर screen पर आता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं एक निया folder बनाता हूँ नाम इसका रख देता हूँ, 05 path parameters by the way यह सारे के सारे code को मैं separate इस वेज़े से कर रहा हूँ because we are developing something जो आपको बाद में भी फाइदा देगी ठीक है, so मैंने का किया अपनी जो पिछली file थी उसे उठा के fifth parameter, fifth folder के अंदर रख दिया and now we will see के हमारे पास कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पे चल रही है अब मैं क्या करता हूँ, इसको run करता हूँ, बलके मैं यहाँ से cd06 05 और 6, 05, path parameters में जाते हैं और यहाँ पे हम अपनी uvicon के थूँ इसको, app को run करते हैं जैसे मैंने इसको run किया, मैं control click करके यहाँ पे आता हूँ, तो यहाँ पे यह चीज़ लिखी हुई है अब यहाँ पे अगर मैं आपको अपना code दिखाऊं, you can have a look कि हमने एक route define किया था यहाँ पे, ठीक है जिसके आगे हमने slash, यानि कि यह root है basically, यह वाली जो होती है ठीक है, और इसके आगे जब हमने जाना होता है, then we have to use different kind of things हम यहाँ पे forward slash के बाद जो भी चीज़ लिखेंगे, वो हमारे पास आएगी जैसे मैंने swagger documents के अंदर जाके, यहाँ पे slash docs लिखा था, तो हमारे पास swagger documentation open हो गई थी something like this, ठीक है, and now if I go, मैं इसको copy करता हूँ बात को, यहाँ पे paste करता हूँ और docs को remove कर देता हूँ, अब जो भी मैं यहाँ पे forward slash के साथ path लिखूंगा, for example, मैं यहाँ पे 5 लिखता हूँ, and it will actually give me some kind of error, method not allowed, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ item, यह हमारा path होता है, method not allowed, अब हम क्या करते हैं, हम different किसम के paths को decide कर सकते हैं, मैं यहाँ पे add a path parameter add करता ह और path parameter के through हम देखेंगे किस तरीके से कोई भी path parameters add किया जाते हैं, say for example, मैं यहाँ पे get request देता हूँ, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ item, ठीक है, और item के फोरण बाद हम देखते हैं कि किस तरीके से हमारी item यहाँ पे run करते हैं, यह पिछली वाली जो line है, इसको मैं remove कर हमने path design किया, जिसका नाम है item, और यहाँ पे हमने लिख दिया async def, यानि कि define करें, def के साथ get item, कैसे, जब item id कोई भी बताई जाएगी, मैं अभी के लिए integer को यहाँ से remove करता हूँ, just to show you कि यह क्यों हमने डाला, and यह return करेगा item id, for example, अब हो क्या रहा है, जैसे मैं इसको ctrl होगा, say for example, मैं यहाँ पे 5 लिखता हूँ, अब 5 is not found, लेकिन यहाँ पे मैंने एक path लिखा है, item के नाम से, which is giving me this error, क्योंके reason क्या है, यहाँ पे मेरे पास कोई value नहीं मजोद, तो item मुझे क्या करेगी, ठीक है, अब हमने क्या करना है, यहाँ पे बजाए इसके, कि item id को ल list इसको ctrl s करता हूँ, वापस जाता हूँ, इसको refresh करता हूँ and अब हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने item को लिख है, अभी भी हमारे पास same error आ रही है, because यहाँ पे हमने item id का एक function दिया हुए, मैं इसको remove करता हूँ, just to show you and now I see, कि जैसे मैं item के path में जाता हूँ, तो वो मुझे यह message देता है, list items, ठीक है अब यह एक path हमने define किया item के साथ, जिसको हमने यहाँ पे लिख दिया, आप इसको items भी कह सकते हैं, then it will say get items, list of items तो जो आप change करेंगे, वो यहाँ पे real time के अंदर आपके पास होती रहेगी, items मैं लिखूँगा यहाँ पे, and then it will work, because I have changed the spellings, list items, ठीक है this route will list items, right, something like this, तो यह मेरे पास इस तरीके से एक path parameter मैंने decide कर दिया, वो ही चीज़ जब आप different pages बनाते हैं, तो these are called paths, ठीक है और आप इस तरीके से different paths को यहाँ पे manage कर लेते हैं, अब यहाँ पे, अगर मैं, items की ID को यह add करना चाहूँ, और यहाँ पे कुछ print करना चाहूँ, we can do that as well, तो हम क्या करेंगे, add path parameter in items, in the route, items, as item IDs, ठीक है अब हम यहाँ पे item ID का एक path add करेंगे, यानि कि items के साथ जब हम items ID की तरफ जाएं, तो हमारे पास async, हम get items की ID लिखें, और यहाँ पे, मैं इसको int को यहाँ से remove करता हूँ, और यहाँ पे हमारे पास item ID print हो जाएं, ठीक है, अब मैंने इसको ctrl s करके save कर लिया, अब मैं लिखता हूँ, item ID, for example price, मुझे बताओ, तो यहाँ पे आजएगा item ID जो है, वो price की है, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, say for example, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, fruit, तो यह item ID मुझे fruit देगी, अब आप एक चीज़ पर गौर करेंगे, जब मैं यहाँ पे string लिखता हूँ, तो हमने fast API को install किया था, there, you know that के हमारे पास यहाँ पे pydentic भी है, जो हमारे पास data के parts को handle करने के लिए use होती है, for fast API, और starlet हमारा web parts को use करती है, अब uvconn जो है, वह basically server को, तो pydentic का एक function है, जो basically आपके dataset को integer बना देता है, say for example, मैं यहाँ पे colon लगा के integer लिखूँगा, now when I save this, अब same चीज को मैं 5 लिखके run करता हूँ, तो यह मेरे पास as an integer आ रही है, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, fruit, यह मेरे पास error देगी, reason क्या है, कि fruit जो है, वो एक integer नहीं है, उसके लिए हम use कर सकते है, string, मैं str लिखता हूँ, इसको मैं ctrl s करता हूँ, यहाँ यहाँ पे मैं इसको run करता हूँ, now you can see fruits, लेकिन अगर मैं यहाँ पे 5 लिखता हूँ, आपको क्या लगता है, कि यह print होगा 5, boom, it will print but again as string, तो हमने जो भी यहाँ पे लिखा है, path के अंदर, item id के अंदर, वो सारे का सारे as a string यहाँ पे आ गया, अब यह कहाँ पे use होते हैं, जब आप एक लंबी database के list बना रहे होते हैं, तो for example, आप किसी user की, item की, या user की id वहाँ पे show करवाना चाहते हैं, you can actually use this path, और वो उनको दिखा देगा कि इसकी id है, और यह इसकी सारे information है, and this is how we use these path parameters, यहाँ तक आपको clear हो गया, कि किस तरीके से path parameters use करते हैं, अब same path parameters हम use क path parameter, अब same वो ही चीज़ है, users और user id के अंदर हम जाएंगे directly, और यहाँ पे, हम user id को enter करेंगे, और user id हमारे पास unique id होगी with numeric digits, या हम integers उसको बोलते हैं, जैसे मैं यहाँ पे path के अंदर जाता हूँ, user के slash 5 लिखता हूँ, you will see detail not found, अब reason क्या है कि हमने यहाँ पे users लिखा ह हुआ है, so you have to pay attention towards the path, मैं यहाँ पे जाता हूँ, users, enter, and I refresh this, nothing happened, let's see, क्या error है यहाँ पे अब, हमने यहाँ पे, oh I see, user का items id, get items id, get user, user id, it should work, but why isn't working, अगर हम यहाँ से item वाला path उठाएं, यहाँ पे पेस्ट करें, यहाँ पे मैं users लिख देता हूँ, ताके इसकी भी एक, हमारे पास, list users, get users, इसको run करते हैं, और यहाँ पे, oh I see, मेरा path जो है, वो wrong है, यहाँ पे items लिखा हुए, I don't need to run items, now it will be working fine, sorry for this wrong, यह आप देख सकते हैं, हमारे पास user id जो है, वो print होना start होगी, and this is how you can actually add the parameter, path parameters inside your app, अब जो next lectures आने वाले हों, उसके अंदर मैं आपको और भी detail में बताऊंगा, कि path parameters को किस तरीके से set किया जा सकते हैं, like, share, subscribe this video and channel, see you in the next one, अपना ख्यार रखें और जुरूर कमेंट भी गया करें नीचाएं.